ये पाई बॉंड को तोड़ दो H, H से ये दौनों पाई तोड़ो पहला टूटेगा H, H से दूसरा टूटेगा H, H से अलकेन की हम हीटिंग करा देते हैं एनहाइडरस, एलुमिनियम, क्लोराइड के साथ ध्यान से देखें, चार कारवन की अलकेन मैंने लिए है और यहाँ दिया जाएगा एनहाइडरस, ALCL3 और HCL आपको दिया जाएगा, Na प्लस लिक्विड अमोनिया क्या करेगा, ये पाई बॉंड तोड़ो H और H से, लेकिन आपोजेट साइड लगा देगा तो ये रियेजेंट देखके तुम पहचान होगे अब HOX है, तो यहाँ पर X प्लस OH माइनस बना लो और इसको तुम दोड़ो माइनस प्लस में और वो डिपेंड करता है कि यहाँ पर क्या लगा है साइड में माल लीजे मैं इसको चेंज करके ऐसा कर देता हूँ तो आप बता पाओगे कि कौन कहा जाएगा हेलो बच्चो बहुत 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 नमस्कार स्वागत है सभी लोगों का हाइड्रो कार्बन की माइन्ड मैप सीरीज में नई और गैनिक केमिस्ट्री की माइन्ड मैप सीरीज में और हाइड्रो कार्बन का लेक्चर है चलिए तो सुरू करते हैं फिर हाइड्रो कार्बन का लेक्चर और आप सभी लोगों ने iu-pac, iso-mergem, goc देख लिया होगा बहुत बढ़िया तरीके से revise कर लिया होगा hydrocarbon का एक quick revision कर लेते हैं ठीक है तो hydrocarbon का quick revision आप start करवा दीजिए sir ये हम आज cover करने वाले है पूरा complete hydrocarbon है बस ऐसे ऐसे preparation properties और alkyne और benzene cover करेंगे भाई साब सबसे पहले alkyne शुरू करते हैं ठीक है alkyne start कर देते हैं अपन यहाँ पर तो ध्यान दीजेगा भाई साब alkyne में क्या-क्या reactions होती है जल्दी-जल्दी cover कर लेते हैं चलिए भाई alkyne में पहली reaction है unsaturated hydrocarbon से unsaturated hydrocarbon क्या होता है भाई साब जानते हो आप double bond या triple bond से तो alkyne या alkyne में आप hydrogenation reaction करवा दो काम हो जाएगा देखे जराब यह alkyne है यह alkyne है hydrogenation reaction में क्या होता है H2 in presence of nickel हो गया platinum हो गया palladium हो गया इनके साथ reaction होती है alkyne में इसके 2 mol लगते हैं अगर mol नहीं भी लिखे हैं तब भी तुमको 2 mol लेके चलना है रियान दखना भाई तो क्या करेंगे अपन यह pi bond को तोड़ दो HH से यह दोनो pi तोड़ो पहला तूटेगा HH से दूसरा तूटेगा HH से यहाँ देखेगा C के साथ ऐसा मतलब pi bond तोड़ चुका है और आपकी alkyne alkyne मन चुकी है आपकी alkyne alkyne मन चुकी है और आपको अच्छा लग रहा है pi bond तोड़ देंगे HH से यह कहानी है तो यह hydrogenation reaction होती है अगला alkyl halide के साथ आप reaction करा दो zinc की in presence of dilute HCl alkyl halide RX है इसमें आप fluorine नहीं ले सकती क्योंकि carbon और fluorine का bond strength बहुत जादा होता है और fluorine ने का अच्छा leaving group भी नहीं होता है ना तो हम यहाँ पर zinc plus dilute HCl बताओ zinc plus dilute HCl तुमको क्या देगा zinc plus dilute HCl भाई साब अपने को देगा ZnCl2 प्लस H2 और भाई साब फिर hydrogen आ गया और hydrogen आ गया तो reduction होता है भाई hydrogen से होता है reduction यह बन जाएगा RH यानि कि यहाँ आपको सीधा सीधा काम करना है X अडाया और H लगाया X अडाओ H लगाओ ठीक पिछले वाले में पाई बन तोड़ना था है जैस से अगला वर्ज reaction में क्या होता है alkyl halide जो होता है और alkyl halide से alkyl halide से alkyl मनाया करते है हम कैसे करेंगे सवाल वो मैं बता देता हूँ ध्यान चे देखिएगा E1 number की alkyl मनाने के लिए यूज करते है RX की reaction NA dry ether हम लेते हैं अगर हमने moisture ले लिया तो गड़बड हो जाएगी क्यों क्योंकि फिर यह alcohol बगरा बनने लगेगा तो NA dry ether लो क्या करो आप कैसे करना है देखिए RX bond तोड़ा radical radical क्या बना R radical और एक ऐसा ही R radical अपनी तरफ से लिख लो मतलब इसके दो बोल ले लो तो R radical R radical कम माइन होके क्या बन जाएगे R R बन जाएगे क्या बन जाएगे R R बन जाएगे तो आपको alkyl halide दिया है bond तोड़ा radical बनाया R radical X radical X radical भूल जाओ उसका कोई मतलब नहीं है R radical अपने ही दूसरे R radical से जुड़कर alken बना लेगा और जब कभी भी coupling होती है आपको याद तो होगा coupling क्या होती है तो जब कभी भी coupling होती है तो क्या होता है even number की alken बनती है क्यों? odd plus odd भी even होता है और even plus even बच्चपन से ही even होता है बहुत बढ़ी है ठीक है? अगली reaction देखें decarboxylation sodium salt के साथ हम soda lime की reaction करवाते है एक carbon कम की alken बनती है जैसे मेरे पास दिया है R-C-O-H N-A-H और C-O N-A-H और C-O क्या काम करता है? C-O-H हट जाएगा decarboxylation मतलब carboxylation का D करना है और chemistry में D का मतलब होता है removal करना है है तो आपको क्या करना है? C-O-H हटा कर आपको H लगा देना है तो इसको कैसे करोगे इसके सवाल C-O-H हटाओ H लगाओ C-O-H हटाओ H लगाओ ये काम आपको यहाँ पर करना है ठीक है? और soda lime mixture होता है ये N-A वे C-O को soda lime mixture बोलते है अगर मुझे यहाँ पर H की जगे N-A भी दिया होता तब भी कोई डेंसन नहीं चाहे N-A दिया हो चाहे तो मैं salt दिया हो चाहे acid दिया हो काम यही होगा ठीक है? अगला कोलवेज electrolysis वर्ज reaction अभी देखी है हमने radical बनाके combine कराया था वैसे यहाँ कराना है क्या कराओगे भाई साफ radical radical क्या बना? R radical बना यहाँ लिख रहा हूँ R radical बना ऐसा ही एक और ले लो दो मोल ले लो तो R radical अपने ही R radical से combine होके R R बना लेगा कितना बहतरीन तरीके से काम हुआ जो आपका वर्ज के आंसर होते हैं वोई कोलवेज के आंसर होते हैं बोला मैंने वुर्ज के आंसर कोलवेज के आंसर सेम ही है बस यहाँ salt of carboxylic acid होता है वहाँ पर alkyl halide होगा करता था वहाँ reagent एनेट राइधर होता था यहाँ electrolysis कराना है current pass करना है ठीक है? आगे चलते हैं properties पर चल लेते हैं properties में number one halogenation halogenation ध्यान से देखेंगे halogenation में क्या होता है? alkyne की reaction होती है x2 in presence of sunlight बहुत आसान है r h लिखो x x लिखो h x निकाल दो क्या बनेगा? r x बनेगा और h x बनेगा यानि कि h हटाना है h हटो x लगो ठीक है? h जल्दी बहाँ से लटो है ना? तो h अटाना है x लगाना है यानि कि alkyl halide आपको बनाना है ठीक है? और इसमें अगर आपसे कभी rate of reaction बूछ ले alkyl halide के लिए तो f2, cl2, br2 और i2 यह होता है जिसमें से यह दोनों important है आपके लिए यह highly exothermik reaction होती है और यह slow reaction होती है तो यह वाला हम usually नहीं लेते लेकिन हाँ iodination आप एक बार को करवा सकते हो strong oxidizing agent डाल के क्योंकि यहाँ जो hx है ना? अगर iodine हुआ तो h i बनेगा h i एक अच्छा reducing हो agent होता है reaction को reverse कर देगा इसलिए अगर reaction को reverse नहीं ले जाना है तो आप h i o 3 h i o 3 डाल दो वो h i को i2 में oxidize कर देते हैं अगर मुझे इसमें chlorination और bromination कराना है तो bromination वाली reaction होती है more selective less reactive less reactive और यह होती है more reactive less selective less selective है ना? तो ध्यान दीजेगा जरा इसमें 3 degree, 2 degree, 1 degree यह rate of reaction होती है यानि कि 3 degree major फिर 2 degree, फिर 1 degree और इसमें आप क्या करते हो यहाँ जो rate होती ना RP, RS और RD की RP मतलब rate at primary carbon rate at secondary, rate at tertiary यह होता 1 is to 3.8 is to 5 तो यहाँ rate comparable होती है यहाँ पर rate होती है RP, RS, RD की तो तुम्हें चेक करना पड़ेगा क्या, NPRP चेक करो NS, RS चेक करो और NT, RT चेक करो इनका product जिसका ज़्यादा होगा वो major हो जाएगा NP मतलब primary hydrogen NS मतलब secondary hydrogen NT मतलब tertiary hydrogen इस तरीके से अपन सोचा करते हैं हेलोजीनेशन reaction में अगला देखें Isomerization reaction यहाँ पर ध्यान से देखें Alcane के हम heating करा देते हैं Enhydras, Aluminium, Cloride के साथ ध्यान से देखें चार carbon की Alcane मैंने ली है और यहाँ दिया जाएगा Enhydras, Alcl3 और HCl आपको दिया जाएगा क्या करोगे इससे एक carbon कम की Isomer बना दो तो चार carbon की straight chain है एक carbon कम की Isomer बनाना है तो तीन carbon लेकर एक branch लगा दूँगा अगली reaction देखो Aromatization reaction में देखो Cr2O3, Al2O3 या फिर Mo2O3 के साथ reaction करता है या Vanadium का Oxide भी आप यहाँ पर ले सकते हो तो आपको Aromatization कैसे कराना है वो समझ लो 1, 2, 3, 4, 5, 6 सबसे छोटी रिंग बिना चार्ज की क्या होती सबसे छोटी रिंग बिना चार्ज की सबसे छोटी रिंग बिना चार्ज की Aromatic होती Benzine तो आप यहाँ पर Benzine मना सकते हो तो बहुत ध्यान से देख लो यह condition ध्यान अखना 773 Kelvin और 10 से 20 ATM pressure पर in the presence of oxide of vanadium molybdenum और chromium ठीक है यह आपको दिया जाएगा Aluminium के साथ जैसे Al2O3 दिया जाएगा उसके साथ लिख देंगे ऐसा MO2O3 या vanadium का लिख सकते हैं या chromium का लिख सकते हैं तो यह 6 carbon का हो जाएगा अगर 7 carbon आगए तो बताओ क्या होगा तो क्या होगा यहाँ number of isomer बनने लगेंगे छेगी रिंग तो बेंजीन बननी है अब 2 carbon है 2 carbon कहां लगा सकता हूँ ऐसे या मैं क्या कर सकता हूँ 2 carbon कहां लगा सकता हूँ और थो पर मेटा पर और पेरा पर यह आपके हो जाएगे ठीक है तो यहाँ number of compounds बन सकते है ठीक अगला method of preparation of alkyne देख लेते हैं क्या कहने है alkyne से आप alkyne मना सकते हो कैसे बना सकते हो पहली वाली reaction है कि alkyne का partial reduction करवा दो किसके साथ H2 प्लस lindar catalyst के साथ हैना उसमें अपन H2 के साथ PD coke भी ले सकते हैं BSO4 बगेरा भी ले सकते हैं sulfur quinoline भी ले सकते हैं जो कि poison की तरह काम करते है तो वही कहान ही है कि palletized charcoal आपको मिल सकता है sulfur quinoline के साथ आपको मिल सकता है मैं आपको reaction लिख देता हूँ और ये reaction same side से addition होता है hydrogen का तो मैं reaction लिख देता हूँ या फिर ऐसा भी करते हैं यहाँ पर कि partially poisoned with sulfur quinoline ऐसा बुलते है sulfur quinoline quinoline कैसा होता है ऐसा तो ये क्या करता है poison की तरह काम करता है further reduction को रोकता है यानि कि एक बार बस reduction होगा bond break करो HH से बस एक बार और same side जोड़ देना ये HH से दोड़ा और ये इसको same side जोड़ देना तो ये कैसी बन गई cis alkin बन गई और H2 प्लस PDBSO4 का नाम lillard catalyst है इसका नाम lillard catalyst है बागी इसके लावा तो मैं H2 PDC sulfur को इनोरिन भी लिखाओ तो भी चलेगा अगली देखो birth reduction अगर trans बनाना है तो आपके सामने मान लीजे मैंने लिख दिया है ये alkyne, internal alkyne की reaction होगी ये terminal वाला तो फिर वो acid based reaction कर लेगा क्यों, termalkyne acidic nature के होते Na NH2 बन जाएगा, Na plus liquid ammonia हमें है तो Na plus liquid ammonia Na plus liquid ammonia क्या करेगा ये 5-1 तोड़ दो H or H से लेके न opposite side लगा दो तो ये reagent देखके तुम पहचान होगी क्या बनाना है, прис बनाना है कि ट्रांस बनाना है तो reagent बता रहा है कि ये birth reduction है तो तुम्हें trans बनाना है, बियां लगना ठीक है, reagent बता रहा है कि तुम्हें बनाना क्या है अगर terminal alkyne हो गई तो टर्मालकान का एच हटकर एने आ जाएगा सॉल्ट बन जाएगा अगली रिएक्षन डी आइड्र हेलोजिनेशन रिएक्षन देखेंगे इसमें क्या होता अलकाइल हेलाइड आपको दी जाती है यह मैंने इसलिए लिख दी ताकि आपके पास नोट जब स्टेबल बनेगी वो उसकी रिएट जाधा होगी आईए जरह मैं आपको बताता हूं रिएक्षन से मान लिजे मेरे पास ऐसा लिखा है रिएजन यहां मैंने हैलोजन ले लिए यहां दी तो अगर मैं बनाँगा तो इसके रेस्पेक्ट में यह अलफा है यह बीटा है कि यहां पर है ना जो कि एक बड़िया स्ट्रॉंग बेस की तरह गाम करता है अलकीन आपकी बन जाने वाली है ठीक है और रेट ऑफ रियक्शन किस बात पर डिपेंड करेगी ठीडिग्री टू डिग्री और वन डिग्री और अगर रेट ऑफ रियक्शन विद रेस्पेक्ट है तो आगर मैं बात करूं और आही आसानी से निकलेगा क्यों यहां से एकस निकलना है उसके बाद नकलेगा और बी और निकलेगा फिर अर सी यल और आर एफ की दो बहुत पूर रियक्शन होती है यह वाली क्योंकि पूर leading group होता है तो अल्फा से हैलोजन और बीटा से हैच अड़ा देना अलकीन मना देना बिना रियर्जमेंट के अगली रियक्षन देखो डियाइड्रिशन अफ एल्कॉल अल्कॉल से अल्कॉल से अल्कीन मनाते हैं concentrated H2SO4 यहां use करते हैं या H plus के साथ heating भी आपको दिया जा सकती है है ना और ये reaction भी बीटा है elimination का example है जो तुमने alcoholic के वेच में किया उसी type से ही होगा बस इस वाले में एक अच्छी चीज़ है rearrangement हो जाता है ठीक है तो ध्यान से देखिएगा इस वाले में rearrangement आपका होगा ध्यान से देखिए जैसे माली जै मेरे पास लिखा है R CH OH CH3 ठीक है ऐसा लिखा है अब मुझे दिया जाएगा H plus के साथ heating तो तुम्हें क्या करना है यहां पर ध्यान से देखना ज़रा H plus इसको देके protonate करा दो पानी निकाल दो तो तुम्हें कार्बोकटाइन बनता हुआ नजर आएगा ऐसा और अगर यह कार्बोकटाइन बन गया तो अब इसके rearrangement के बारे में तुम्हें सोचना है क्या यह rearrange हो सकता है कि नहीं और rearrangement में hydride shifting, methyl shifting से आगे आता है यह ध्यान रखिएगा hydride और methyl की shifting में hydride आ गया आता है जैसे, मान लिजे कभी कार्बोकटाइन यहां बना बता इसके कितने alpha-H है, दो alpha-H है अगर मैं यहां से hydride की shifting करा दूँ तो मेरे को कुछ ऐसा देखेगा तीन और तीन 6 alpha-H आ जाएगे, यानि कि ऐसी shifting होगी हमेशा ध्यान रखना, कार्बोकटाइन की stability बढ़ेगी तो shifting होगी है, shifting होती इसलिए और methyl की shifting अगर मैं चाहूंगा तो methyl तब ही shift होगा, जब सिर्फ methyl होगा H नहीं होना चीव उसके साथ अगर H हुआ तो फिर H shift हो जाएगा तो यहाँ तीनों मिथाइल है तो कोई भी एक मिथाइल को shift करा दो यहाँ 0 alpha H थे, यहाँ 8 alpha H आ गए इस तरीके से, ठीक और कभी अगर ring expansion आ रहा हो ध्यान सुनना, ring expansion तो इनसे भी जादा अच्छा होता है ठीक है, जैसे ring expansion कहां सोचना पड़ेगा तुमें तो 5 की ring 6 में convert हो जाएगी और अगर 4 की ring के बाहर plus होगा तो same ऐसे ही होगा, यह 5 की ring में convert हो जाएगी तो 4 की ring के बाहर plus और 5 की ring के बाहर plus में ring expansion होगा यह तो मैं सोचना पड़ेगा अब जरा ध्यान दो, यहाँ इसके 3 और 2 5 alpha H हो गए तो अब आप जब इसकी heating कराओगे न तो कार्वोकटाइन heating कराने पर अपने adjacent carbon यानि की alpha carbon से H निकाल देता है तो यहाँ पर दो alkyne मनेंगी दो alkyne मनेंगी, एक ऐसी दिखेगी और एक terminal पर दिखेगी, ठीक है और less or more substituted alkyne का answer हम यहाँ पर दे सकते, नाम बता सकते जैसे, यह alkyne है इधर एक carbon है, इधर एक carbon है तो इसके 2 alpha carbon है इस alkyne के 1 alpha carbon है ज़्यादा alpha carbon, more substituted तो यह है more substituted alkyne जिसको बोलते हम set jeff alkyne और यह क्या है, less substituted है less substituted है, इसका नाम है hoffman alkyne तो अगर कभी आप से set jeff और hoffman पूछ ले तो आप ऐसे बता पाऊगे, alpha carbon चेक कर लो ज़्यादा alpha carbon वो alkyne set jeff जो कम alpha carbon वो hoffman लेकिन इसका major minor से कोई लेना देना नहीं है major minor के लिए क्या करना है तो मैं major minor के लिए क्या करना है यहाँ मैं point लिख देता हूँ more stable alkyne is the major product more stable alkyne और stable alkyne alpha carbon से नहीं आती alpha x से आती है तो तुम यह चेक करो कि किसके alpha x ज़्यादा है तो more stable alkyne is the major product is the major product यह ध्यान रखिएगा कभी अगर आप answer करें तो alpha x जिसके ज़्यादा होंगे वो major product आपको देगा अगली reaction देगो dehalogenation reaction direct reaction है dehalogenation होती है तो इसमें क्या होते है दो halogen जो है वो remove हो जाते है zinc metal के साथ यह reaction होती है और ध्यान से देखें ज़रा zinc के साथ इसकी reaction करा दी हमने visional dihalide आपको लेना है ध्यान से देखो यह है x और यह है x ठीक है मैं यहाँ उपर लिख लेता हूँ इसको यह है x क्या गरो zn रखो और zn x टू उड़ा दो zn रखो और zn x टू उड़ा दो zn रखो और zn x टू उड़ा दो alken आ जाएगी ठीक है बहुत असान है आगे properties देख लो इसकी hydrogenation reaction यह हम कर चुके हैं एक बार फिर से देख लें आप alken से क्या बनता है alken बनता है किसके presence में h2 plus ni pt pt के presence में ni ho pt ho pd ho pi bond तोड़ना है किस से hs से तो मेरे को कुछ ऐसा नजर आने वाला है अगली reaction देखो hydrogenation reaction है यहाँ पर non polar solvent और polar solvent donor में होती है तो non polar or polar solvent non polar solvent में क्या है bromine chlorine वगर add करते है iodine नहीं जाता है iodine visional diode नहीं बनाता है वो unstable होता है iodine का बड़े size की वज़े से और iodine iodine donor combine होके I2 molecule बना लेंगे और reaction reversible कर देंगे कैसे reaction होती है ध्यान से देखना ज़रा non polar solvent CCL4 या CHCL3 या CH2 CL2 वगरा दिया जाता है ये alken है और इस पर X2 की reaction करानी है CCL4 हो सकता है या CHCL3 हो सकता है या CH2 CL2 हो सकता है क्या करना है pi wand तोड़ दो X और X से और या opposite लगा दो pi wand X और X से चोड़ना है और opposite लगाना है जोड़ना नहीं है opposite लगाना है ऐसा ठीक है तो एक तरीके से क्या है मतलब जोड़ने का लगा ये एक है कि opposite side लगा देना है ठीक है चली आगे चलते है इसमें एक polar solvent वाली और थी हाँ चलो polar से पहले ये देख ले अगर आप मेरे पास ब्रोमीन दिया है लो जाँ तो उसको test for unsaturation बोलने लगते है आईए ज़रा ब्रोमीन का जो color है वो discharge हो जाता है reddish orange color होता है इसका और ये compound जो है वो colorless हो जाता है ठीक है तो ये test for unsaturation कहलाता है आगे चलते है अगर solvent polar है सर्दी जादा नहीं हो रही अगर solvent polar है तो जैसे x2 के साथ पानी दिया जाएगा आपको usually और x2 प्लस पानी देता है hox ठीक है डियान से देखना ज़रा अब hox है तो यहाँ पर x plus oh h minus मना लो और इसको तुम दोड़लो minus plus में ठीक है और वो depend करता है कि यहाँ पर क्या लगा है side में माल लीजे मैं इसको change करके ऐसा कर देता हूं तो आप बता पाओगे कि कौन कहां जाएगा चलिए बताइए यह कैसे डूटेगा ऐसे यहाँ minus यहाँ plus बनना चाहेगा OH negative से यह जुड़ जाएगा और CH2 negative से यह तो आपका यह आ जाएगा CH plus से जुड़ेगा OH और CH2 से जुड़ेगा हैलोजन ऐसा दिखेगा ठीक इसको बोलते है हैलो हाइडरेन इसका नाम है हैलो हाइडरेन formation यहाँ हो गई और अगर यहाँ X bromine आ गया तो bromine water test उसका नाम हो जाता है वो भी test for unsaturation होता है अगला देखें HX का addition कराना है आपको बहुत आसान लिए action है अगर माली जो मेरे पास है अलकीन HX क्या देगा आपको H plus देगा और X minus देगा यह आप जानते हैं लेकिन सबसे पहले H plus इस पर attack करेगा और अलकीन जो है वो कार्बोकेटाइन मनाईगी ऐसी आप इसको ऐसे तोड़ दो ना इसको मैंने ऐसे तोड़ा यहाँ minus यहाँ plus तो H plus इसके पास जाएगा यहाँ कार्बोकेटाइन मनेगा अब यह कार्बोकेटाइन में रियर्रेंजमेंट चेक करना हाइडराइड सेफ्ट, मिथाइल सेफ्ट, ट्रिंग, एकस्पांसन रियर्रेंज इफ पॉसिबल अगर पॉसिबिलिटी है तो रियर्रेंजमेंट करवाते हैं और यही पर X negative हम चिपका देंगे मैं यह माल लेता हैं कुई चलो यही वाला सबस्याद इस्टेवल है लेकिन कार्बोकेटाइन का रियर्रेंजमेंट सोचना है यहाँ पर तुमें ठीक है उस हिसाब से आंसर करना है और अगर HX में rate of reaction तो HI, HBR, HCL यह order होगा क्यों? आसानी से क्यादा stable होगा और इस पर पानी आएगा तो पानी आता है तो H प्रस निकल जाता है लेकिन जुड़ता क्या है OH? और मैं क्या मान रहा हूँ? इसी को stable मान रहा हूँ? लेकिन अगर मान लो आर में ऐसा कुछ हो रहा है कि rearrange हो रहा है तो rearrange if possible और final rearrange प्रड़क्ट के साथ OH मान जोड़ का प्रड़क्ट बनाएंगे अगला देखो sulfuric acid का addition है यहाँ usually आपको ethene और propene मिलता है तो यहाँ कोई tension आपको नहीं लेनी ethene और propene मिलता है यहाँ पर तो बस यह दो reaction selected है यहाँ tension नहीं लेनी प्लस माइनस बना के जोड़ देना cold concentrated H2SO4 होना चाहिए H2SO4 को मैं ऐसे लिख सकता हूँ बात बरावर H2SO4 ही है तो मुझे क्या करना है प्लस माइनस बना के जोड़ना यहाँ तो tension नहीं है identical है कहीं भी जोड़ दो माइनस प्लस clear एकदम अगला देखो HBR परोक्साइड के साथ anti-markovnikov rule लगाना है in scientist लोगों ने यह किया था HCL और HI में नहीं लगता क्योंकि HCL और HI में कोई ना कोई एक step endothermik होता है तो वो bond energy अचीव नहीं कर पाता जो free radical के लिए जरूरी होती है HBR जो है बस anti-markovnikov rule क्या होता है negative part reagent का वहाँ जाएगा जहाँ ज्यादा H होंगे तो मैं negative part यह माल लूँ यह positive तो यह यहाँ जाएगा ज्यादा H है तो H यहाँ चला जाएगा बनेगा RCH2 CH2 और बेटे BR आ जाएगा यह आजाएगा आपका कितना असान है अगली reaction देखें oxidation bears reagent के साथ dilute alkaline KMN4 कोई rearrangement नहीं कराना आपको यहाँ दिया जाएगा dilute alkaline KMN4 1-2% तक यूज करते है dilute plus slightly alkaline slightly alkaline KMN4 क्या गरना है आपको यह pi bond तोड़ दो OH OH से यानि कि sin hydroxylation sin मतलब same side OH जुडते है oxidation आपका हो गया ozone lysis में दो टाइब की ozone lysis होती है एक reductive और एक oxidative और alkyne के detection के लिए इसको use किया गरते हैं है ना जैसे reductive ozone lysis की बात करें reagent कैसे पहचान होगे आपको कैसे सपने दोड़ी आते हैं आप ऐसे पहचान होगे भाई reductive के reagent लिख रहा हूँ मैं अगर reagent कुछ इस प्रकार आपको दिख रहे हैं तो ये क्या है reductive ozone lysis है O3 प्लस CCL4 ME2S और क्या करना है आपको इसमें बहुत आसान काम करना है double bond जितने भी है सबको तोड़ना मैं एक समझा देता हूँ bond तोड़ो O-Oh-Go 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 بتाओ कितना अचान है double bond जोड़ा O-O Go कर दो और कार्बोनाइल compound आपके मिलने लगेंगे Sir oxidative कैसे पहचान है O3 के साथ CCL 4 पानी दिया जाए या O3 plus CCL 4 H2O2 लिखा हो या फिर O3 या फिर आपको hot K- winner करता है और केलावा के टू सेवन भी चलेगा और के टू सेवन भी यहाँ पर चल जाएगा तो क्या करना है ध्यान से देखो माली जेए यहां R लिखा है यहां H लिखा है यहां C लिखा है डबल C यहां R और यहां भी R ठीक है अब मुझे यहां मालो oxidative paralysis कराना है तो क्या करो पहले reductive कराएंगे देखो oxidative के लिए पहले reductive के रास्ते से जाना पड़ेगा bond तो डेंगे O O go लेकिन यह बन गे aldehyde तो aldehyde further acid in oxidize हो जाता है तो जिस carbon पर O आ रहा है अगर उसके पास H है तो यह भी oxidize हो जाएगा यहाँ H नहीं है तो oxidize नहीं होगा तो इसका final answer आएगा R COH plus O double bond C R और R ऐसा आएगा मालों दोनों जगे H होते सबोर जैसा लिखा होता H CH double bond C यहाँ H और यहाँ R तो क्या तो oxidize में answer ध्यान से देखें यह bond दोड़ेंगे O O go और यह चेक करेंगे इस carbon पर H आ रहा है तो यहाँ भी oxidation होगा और oxidation O से होता है यहाँ CH bond के बीच में वो लगा देंगे left side का हिस्सा दिख रहा है H2CO3 और right side का हिस्सा दिख रहा है RCOH और H2CO3 unstable होता है तो final answer देना है CO2 प्लस water में तूट जाएगा तो carboxylic acid CO2 और water इसका answer आएगा clear है चलिए अगला alkyne की preparation देख लो carbide में CAC2 दिया जा सकता है आपको या Mg2 C3 दिया जा सकता है क्या करना है पानी एड़ कर दो पानी एड़ कर दो पानी क्या करना है पानी एड़ कर दो बहुत आसान है इस metal का hydroxide बना दो ठीक है ध्यान से देखो ज़रा इस metal का hydroxide बना दो और दो carbon की alkyne बना दो दो carbon है न तो दो carbon की alkyne यहाँ तीन carbon है तो तीन carbon की alkyne और metal के hydroxide यहाँ बन जाएंगे plus minus करके जोड़ सकते हो मैंने charge बना दिया है प्लस को minus से minus को plus से जोड़ लो अगला देखो dehydrogenation अगर आपको यहाँ पर alkyne बनाना है तो आपको vicinal dihalide दिया जाएगा ठीक है ऐसे लिखा है vicinal dihalide दिया है और यहाँ लिख देते हैं alcoholic kvh followed by NANH2 है ना ऐसे लिख देते हैं alcoholic kvh और NANH2 यह base की तरह गाम करते हैं इसके respect में यह alpha यह beta alpha से halogen beta से हैस निकाल दो जो पीछे alkyne में सोचा था आपने और इसके respect में भाई सहाब यह alpha यह beta तो यहाँ hx निकाल दो तो दौनों निकल जाएंगे hx तो ऐसा दिखेगा क्या मिल जाएगा आपको alkyne मिल जाएगा ठीक अगला देखो properties ना प्रॉपर्टी इसन तो बहुत आसान है यह plus minus के form में रहते हैं अगर आपको कभी जरूद है मालो base वगर डाला है तो reaction हो जाएगी metal लाल दिया तो reaction हो जाएगी मालो sodium के साथ reaction करानी h2 gas निकल जाएगी n-n-s2 के साथ करानी ammonia निकल जाएगी इस तरीके से आप सोथ सकते हो अगला addition reaction देखो hydrogenation यह हम कर चुके हैं है न जैसे आपके पास alkyne है ध्यान से देखें जरा इसकी reaction h2 plus pd सिर्फ यह लिखा हो और h2 plus pd bso4 लिखा हो ठीक है और ऐसा लिखा हो birth reduction na plus liquid ammonia जरा ध्यान से देखना ध्यान से देखना इधर अगर ऐसा लिखा है तो h2 pd क्या करेगा bond तोड़ेगा दोनों hh और hs से इस वाले केस में है न तो यह बनाएगा r ch2 ch2 rs यह बन गया क्या alkyne लेकिन इस वाले और इस वाले केस में यहां बनेगा एक ही bond टूटेगा तो यह बनाएगा सिसलकीन और यह बनाएगा ट्रांसलकीन है न यह बात आप जानते हो clear एकदम अगली reaction देखें है halogenation reaction देखेंगे alkyne के halogenation माल लो ऐसा लिखा है rc triple bond r- और मुझे x2 दो मोल चाहिए क्योंकि alkyne है न तो दो मोल ccl4 एक बार दिया तो एक ही बार करेंगे लेकिन दो मोल यूजली ले ले लेते हैं अगर नहीं दिया है तो दौन पाई बन टोड़ेंगे x x और x x से देखो tetra halide बन जाएगा दोन पाई बन तोड़ो x x x और x ठीक है ऐसा आ जाएगा अगला देखें कुछ रोव reaction यानि की water का addition होता है यहां पर कुछ रोव reaction में reagent मिलता है hg2 plus water लिखा होगा या फिर dilute h2 so4 और hgso4 लिखा होगा ठीक है plus dilute dilute h2 so4 यहां दिया जाएगा तो मेरे पास यह है rc triple bond ch और hg2 plus water लिखा है या यह reagent दिया है तुमको क्या करना है पानी जोडना है h plus और oh minus बिटा अब तो पानी पे तुम्हें चार्ज दिखना चाहिए ना पानी पे तुम्हें चार्ज मेजर आने चाहिए r donating group है यह minus यह plus बनेगा एक बार जोड़ दो बस एक बार भार बहिया एक बार जोड़ना है बहिया ऐसा दिखेगा और यह inol बन गया inol का keto बना ल लिखा है और मेरे पास hx दो मोल है प्लस माइनस कर दो यहां तोड़ दो यह माइनस यह प्लस बन रहा होगा दौनों बार reaction करा देंगे सेम जगए पर ऐसा दिख रहा होगा यानि कि geminal dihalide बन जाएगा बस दो बार तुमको reaction करवानी है अगला देखो coupling reaction देखेंगे अगर म यहां एक हटा कर यहां पर methyl कर दूँगा तो अब तीन मोल जब coupling करेंगे तो बिटा यह alternate जुड़ जाएंगे एक यहां एक यहां इसको mesitiline बोलते हैं अगर मैं यहां भी कर दूँ तो भाई साब अब आप आसानी से बना सकते हो बताओ अगर मैं यहां भी कर दूँ तो मे ही पढ़ दिये पढ़ा में आलब्री डण फीन यह अगला तेको फिनल के साथ रियक्षन तो पी हो ह जिंक डेस्ट के साथ रिएक्षन करता किसके सा तुढ़ कहां ड़ा दो पी एच व बन जायगा बाईसाब से ये भी already done लेकिन चलो ये वाली लिख लेते हैं बहुत पहले आलकेन में पड़ी थी है अगला देखो property में देखो ESR Electrophilic Substitution Reaction में क्या होता है बेंजीन की reaction होती है कोई आपको Electrophil मिलता है और यहां से H हट जाएगा H की जगए E आ जाएगा यानि की Electrophil ने H को substitute कर दिया ठीक है H प्लस निकल जाएगा और Electrophil आ जाएगा अब में मुद्दा यह है कि सर Electrophilic Substitution Reaction में Electrophil कैसे पता करोगे तो वो मैं आपके सामने लिख रहा हूँ यह कहा है Reaction के साथ-साथ Reagent हम लिखेंगे जैसे Concentrated HNO3 प्लस Concentrated H2SO4 यह दोनों आपस में रिएट करके आपको देते हैं NO2 प्लस Nitronium IN और इस Reaction का नाम होता है Nitration नाम है क्या करना है बेंजीन से H अटा कर NO2 लगा देना अरे भाया यही तो Reaction है यहाँ NO2 प्लस दे देंगे H अटा कर NO2 लगा दो ठीक अगली Reaction है Halo G Nation Halo G Nation X2 प्लस एन हाइड्रस Fe X3 यहाँ सिंपल Fe लिख सकते हैं X प्लस मिलेगा Electrofile X प्लस है H अटा कर X लगा दे ना हेलो एंजीन बनेगा यहाँ नाइटो एंजीन बनेगा अगर मुझे वोला Freedal Craft Freedal Craft Alkylation Freedal Craft Alkylation में होता है RX प्लस एन हाइड्रस ALX3 आता है और यहाँ पर R प्लस बनेगा बस यह चेक कर लेना Rearrange इफ पॉसिबल अगर पॉसिबलीटी है तो कार्वोगटाइन को रिएरेंज कराके फिर एलेक्ट्रफाइल सब्स्टिट्यूट करवाएंगे अगला है Freedal Craft Asylation इसमें आपको मिलेगा RC Double Bondo X प्लस एन हाइड्रस ALX3 क्या गरोगे यहाँ बनेगा RC Double Bondo प्लस और यहाँ Rearrangement नहीं है ध्यान रखना No Rearrangement क्यों क्योंकि इसकी बीवी है बीवी है तो भईया Rearrangement नहीं होगा ठीक है लोन पेर इसका Back Bonding में है तो बस यहाँ सीधे सीधे जोड़ देंगे बेंजीन पे H हटा कर अगला है Sulfonation Sulfonation में आपको मिलेगा Olium मिल जाता है या इसके अलावा Concentrated H2SO4 भी दे सकते हैं ठीक और Olium होता है SO3 प्लस H2SO4 यानि कि H2SO7 भी लिखा मिल सकता है और इसमें Electrofile SO3 होता है तो आप इसमें जब H हटाओगे तो बेंजीन पर SO3 आएगा लेकिन वो SO3 नेगटिव होगा H प्लस लेकर बेंजीन सलफोनिक एसिड बना देना ठीक है तो ये overall इसकी reactions है अब इसमें एक main मुद्दा ये है कि सर अगर मानलो पहले से कोई group लगा है तो ध्यान से देखना अगर बेंजीन पर पहले से ही plus M group लगा है और बेंजीन पर पहले से ही minus M group लगा है सुनना ध्या पर तो अगर मानलो मैं कोई electrofile लाता हूं दौनों जगह पर तो मुझे एक बाब बताओ electrofile किसकी बात मानेगा electrofile विचारा खुद electron deficient है ये बोलेगा अब मुझे चाहिए electron प्लस मैं बोलेगा इधार आओ इधार आओ तो यह बोलेगा इधार आओ तो कहां ले जाएगा यह और थो और पैरा पर तो यहां दो प्रोड़क्ट बनेंगे एक बनेगा और थो और एक बनेगा पैरा अब वो reaction पर डिपेंड करता है आने वाले chapters में हम पढ़ेंगे कि कब कौन सा major होता है है ना माइनसम जो है वो खीचेगा इलेक्टोफाइल मना करेगा लेकिन बोलेगा चलो ठीक है आप बुला रहे हो तो आ जाते है लेकिन इच्छा नहीं है इसकी यह बोलेगा भीया यहां प्लस है तो इलेक्टोफाइल बोलेगा यहां तो कुछ भी नहीं ना यहां चले जाओ तो आ जाता है तो कहते हैं ही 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 इसकी क्या ज़रुवत्ती है ना यह उस टाइप के हैं अगर मुझे rate of reaction compare करानी है rate of reaction तो कैसे compare कराऊंगा ESR में ध्यान से देखना अगर मैं यहाँ पर electron donating group लगा दूँ एडी जी तो इसकी rate of reaction जादा होगी क्यों क्यों क्योंकि यह electron donate कर रहे हैं negative create करेंगे फिर neutral वाले की और फिर होगी electron withdrawing वाले की सही बात है क्योंकि यह withdraw खीच रहे है इलेक्ट्रोफाइल को electron चाहिए थे यह तो खीच रहा है यह वही वाले रिस्टार है है और यह बहुत खुसी वाले हैं तो जरा मुझे एक बात बताओ एक सवाल है आपके सामने ऐसा लिखा है मान लीजिए CS3 और ऐसा लिखा है और ऐ किसकी rate of reaction ज्यादा किसकी कम ओविसली यह plus M है ज्यादा plus M due to plus H neutral वाला और फिरी है लेकिन एक सवाल आपके सामने दिखता है जिसमें आप घूम जाते हो मान लीजिए मैंने यहाँ पर कर दिया OCS3 ध्यान से देखना है एक यह कर दिया एक मैंने बेंजीन कर दिया एक मैंने नाइट्रो वेंजीन कर दिया अब मुझे rate of reaction compare करानी है तो dominating effect से answer आएक अधिया नगना rate of reaction dominating effect से कैसे इसका plus M is greater than minus I dominating effect यह है इसका minus I is greater than plus M dominating effect यह है इसका minus M is greater than minus I dominating effect यह है यानि कि plus M वाला support करेगा neutral वाला इससे तो जादी होगा minus वालों से और minus I वाला जादा होगा minus M वा reaction chloro engine से जादा होती है ध्यान रखना confuse मत होना dominating इसका minus I है आप बोलोगे सब chlorine के पास loan pair है plus M है लेकिन उसका minus I dominate करता plus M पर इसलिए rate of reaction benzene की जादा होती है ठीक है आईए कुछ addition reaction है addition reaction की अगर मैं बात करूं benzene की तो यहाँ पर high temperature high pressure पर hydrogenation possible है पहली बार देखने से नहीं ल जाएगा और इसकी एक reaction है अगर मैं CL2 sunlight axis में ले लूँ है ना तो यह सारे पाई बॉन तोड़ जाएंगे और यह बन जाएगा गमेक्जेन लिंडेन गामा बीहसी गामा डॉपल से इसके बहुत सारे नाम है ठीक है गामा बीहसी नाम है benzene hexakloride इसका पूरा नाम है benzene hexakloride आप बोलो कि सर इसमें benzene तो नहीं है फिर भी नाम benzene hexakloride जी हाँ benzene से derive हुआ इसलिए ऐसा बोला गया गामा भी है गामा डॉपल सिक्स क्यों क्योंकि इसका molecule formula C6 H6 CL6 ठीक है इसको lindane भी बोलते है इसको gumexane भी बोलते है ठीक है और insecticide होता है DDT से अच्छा होता है ठीक ह C followed by zinc water gives formaldehyde और 2 methyl propanel मुझे बताओ propanel मैं ऐसे लिख लूँ ऐसे लिख सकता हूँ मैं एक दो तीन carbon और 2 पर methyl लगा दूँ यह हो गया formaldehyde को मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या बिलकुश सही बात है तो यहाँ पर मैं O2 निकाल दूँ और O2 निकालूँगा तो मेरे को कुछ ऐसा नजर आने वाला देखो क्या यह बात सही है देखो कितना असाना अब इसका UPC गलओ 1,2,3,4,23 डायमिधाईल ब्यूट्वनीन,23 डायमिधाईल ब्यूट्वनीन, यह क्या हो गए खैंगा है, इसध लगाता है अगला देखो the major product of the following reaction, ध्यान से देखें जरा, यह जो दिया है, यह पर ओक्साइड है, ठीक है, पर ओक्साइड है, और HBR पर ओक्साइड में anti-markovni-gov rule लगाना है, ध्यान से देखो, यहां BR और यहां H आ जाएगा, इधर BR लगा दो, तो CH2 के terminal की तरफ BR लगा रहा होगा, धोलक पुरांसर आ जाएगा, देख रहो, नीट में सवाल है, अगला, विच आप दी फॉलाइंग अलकेन गेन गुड इल्ड वाइवर्ज रियक्शन, और नंबर की अलकेन नी बन सकती, इवन की बन सकती है, गौर से देखो, N हैप 10 ओड होता है, वाकि सारे इवन है, ठीक है, सिमिट्रिकल अलकेन बनती है, क्योंकि रेडिकल की कपलिंग होती ह अगला, विच आप दी फॉलाइंग अंबाउन इस मोर्स डियक्टिव इन इलेक्ट्रोफिलिक अरोमेटिक सब्स्विशन, ध्यान चे देखना जरा, इसका माइनस M इस ग्रेटर दैन माइनस I है, और इसका माइनस I इस ग्रेटर दैन प्लस M है, ठीक है, तो ध्यान चे अगला, जब टर्मिनल पर टवल बांड होगा, और साफ साफ बदलापुर दिख रहा है, क्यों, टर्मिनल पर होगा, तभी तो ये मीधेनल बनेगा, अंकल, कैसी बात है कर रहा है, अंकल, ये देखो, ये मीधेनल बन गया ना, फिर टर्मिनल होना चाहिए, अगला, विच पीडी सी कुई नोलिन, बहुत बड़ी है, बदला पुरा अंसर है, कितना अच्छा है, इससे तो ट्रांस बनेगा, ठीक है, अगला, इसकी रिएक्षन करानी है, कुचिरोव रिएक्षन, देखो, H2SO4, HGSO4 दे रखा है, क्या गरोगे, बांड दोडोगे, माइनस प्लस, पानी जोड़ दोगे, एक बार, एक बारी, और ये OH- यहाँ जाएगा, और ऐसा दिखेगा, और ये वन गया, इनॉल और इसका कीटो बना देंगे, ऐसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा, आगरा, इसदा, सुरी, बदला पुर is the right answer, और कुछ, अरे यार, जा रहा था सवाली कटम होगई चलो कोई नहीं बाकिए आप पीवाई की कर लेना ठीक जाते जाते हम आपको बोलना चाहते हैं बहुत बड़ा वाला थेंक्यू 400 सालों से हम कहना चाह रहे थै आप से तेंक्यू सो मच्छ आप यहां पर आए ऐसा या आते रहा गरू मल लगा रहता है ठीक है और अब हम मुलागात करेंगे आपसे next lecture में तब तक के लिए पड़ाई करते रहें all the very best और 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 बहुत मजाने वाला आगे मिलने विड़ा फिर तब तक के लिए ओके बाई